तो देखिए दोस्तों, मैंने आज ये क्या बनाया है, मैंने बनाया है khaman dhokla, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और गुजरात की तो ये फेवरेट है। गुजराती लोग जो होते हैं ना, उनको तो ये बहुत ज़्यादा पसंद होता है, वहाँ की तो ये फेवरेट डिश है, मतलब पॉपुलर डिश है। तो ये देखिए मैंने khaman dhokla बनाया और मुझे भी ना पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं जब भी मार्केट जाती हूँ, मैं मुझे dhokla चाहिए ही चाहिए, मतलब मुझे इतना ज़्यादा पसंद है, मेरे को डेली दे दो तो मैं डेली भी इसको खा सकती हूँ। तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैं आ गई हूँ गुजरात की एक ये डिश लेकर, नई नई तो नहीं है, बहुत ही पुरानी है, लेकिन मैं त, अपना तरीका, ये ऑथेंटिक रेसिपी भी नहीं मैं बोलूँगी, ये बहुत ही बेसिक से सामान से बन जाती है और मैं ये अपने तरीके से इसको बना रही हूँ। तो ये ले लिया मैंने बारीक वाला बेसन। आप जितना फाइन इसके लिए बेसन लेंगे उतना ही dhokla हमारा अच्छा बनकर, जालीदार बनकर रेडी हो जाएगा। तो मैंने पहले एक कप ले लिया, मोटे वाले छन्नी से इसको छान लेंगे, जिससे कि क्या होगा ना, इसमें जो गुठलियाँ होगी ना बेसन की, वो निकल जाएगी। हमें इसको बिल्कुल एक लम्प्स फ्री बैटर बनाना है, जैसे हम केक वगैरह के लिए बनाते हैं ना, उसी टाइप का हम इसको बैटर बनाकर रेडी करेंगे। देखिए छानने से क्या होता है, जो बेसन में गुठलियाँ होती है ना, वो छन्नी के ऊपर रह जाती है, इसलिए इसको बेसन को छानना भी ज़रूरी है। और कुछ अगर गंदगी वगैरह तो वो तो निकल ही जाती है। तो इसमें मैं टोटल डेढ़ से दो दो कप मैं बेसन लूँगी, क्योंकि मुझे थोड़ा कम लगा तो मैंने बाद में थोड़ा सा और ऐड किया था। तो दो कप बेसन में हमें एक कप पानी की ज़रूरत होती है। तो इसमें ज़्यादा कुछ तो जाता नहीं है, वैसे इसको सिट्रिक एसिड से भी बनाया जाता है, बट आज मैं इसको आपको एकदम इजी तरीके से बना रही हूँ, झटपट से जो बन जाता है इनो डाल के। तो मैंने डाला थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें, आ, कम से कम चौथाई चम्मच के करीब। थोड़ा सा डाल दिया इसमें नमक, हल्का सा ही नमक डालना है, ज़्यादा नमक इसमें ऐड नहीं करना है। और इसको देखिए सूखे में ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसको बनाते जाएंगे, मतलब पूरा लम्स फ्री बैटर में इसमें एक भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अगर गुठलियाँ होंगी ना हमारे बैटर में तो ये एकदम हमारा जालीदार स्पॉन्जी नहीं बनेगा। जहाँ गुठलियाँ होंगी वहीं से ये हमारा जो dhokla है वो जो है हार्ड हो जाएगा। तो इसी बात का हमें ध्यान रखना है। कुछ ट्रिक और टिप्स और ट्रिक्स के साथ इसको बनाएंगे ना तो एकदम एक ही बार में आप perfect dhokla बना लेंगे। मुझे और मेरे हस्बैंड को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है। बेटी तो मेरी नहीं खाती, बेटे को भी बहुत अच्छा लगता है, वो भी खा लेता है। तो देखिए थोड़ा सा मैंने बेसन इसमें और क्या ऐड किया और थोड़ा सा पानी। अगर हम किसी भी आप कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं मेज़रमेंट के लिए, आप कटोरी ले सकते हैं, ग्लास ले सकते हैं, कप ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल है आप उस चीज़ से इसको मेज़र कीजिएगा। जैसे कि हम दो कप अगर दो कप या दो कटोरी बेसन ले रहे हैं ना, तो एक ही कटोरी इसमें पानी जाएगा, उतने में ही ये परफेक्ट बैटर हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। और इसको ना हमें थोड़ा सा हल्का कर लेना, हल्का सा इसको फ्लफी कर लेना है, थोड़ा सा ऐसे विस्कर से इसको चलाते रहेंगे। और आप चाहो तो इसको हाथ से भी फेंट सकते हैं। थोड़ा सा इसको फेंट लेंगे ना तो तब जाके हमारा dhokla जो है बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा।
तो इसको थोड़ा साइड में रख देते हैं रेस्ट करने के लिए, क्योंकि दो से तीन मिनट हो गया मुझे इसको फेंटते हुए। अभी हम अपनी आगे की तैयारी कर लेते हैं। आगे की तरह मैंने ये केक टिन ले लिया है, आप स्टील की थाली भी ले सकते हैं इसके लिए। तो मैंने ये केक टिन लिया है और इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको हल्का सा ग्रीस कर लेंगे। ऑयल याद रखिएगा, जो तेल लेना है हमें वो सरसों का तेल नहीं लेना है, मतलब जिसमें थोड़ी खुशबू आती है ना वैसा तेल नहीं लेना। रिफाइंड ऑयल आप ले सकते हैं, देसी घी भी ले सकते हैं, उसमें भी उतनी ज़्यादा खुशबू नहीं आती है। तो ये केक टिन तैयार करके रख दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, मैंने ले लिया भिगोना और भिगोने में मैं एक गिलास पानी डाल दूँगी, क्योंकि हमें इसको स्टीम करना है ना, और ये हेल्दी होता है क्योंकि हम इसको ना फ्राई करके बनाते हैं, स्टीम करके बनाते हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। और आजकल का जैसे मौसम चल रहा है ना, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। मुझे तो ये कभी भी खिलाओ बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। तो देखिए जब तक उसमें पानी में एक उबाल आएगा, हम इधर अपना बैटर रेडी कर लेते हैं। तो ये ले लिया मैंने एक इनो का शैसे। वैसे तो इसको सिट्रिक एसिड और नींबू से बनाया जाता है, बट आज मैं इसको इनो से बना रही हूँ। वो भी तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगी जल्दी ही। तो ये झटपट वाला तरीका है, जब जल्दी ही हमें ढोकला खाने का मन हो तो मार्केट ना जाए और दस दस मिनट में मात्र ये बनकर रेडी हो जाता है, ज़्यादा समय इसमें नहीं लगता है। थोड़ा सा पानी डाला और इसको एक ही डायरेक्शन में हमें चलाना है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया और थोड़ा सा ये फ्लफी भी हो गया है। तो मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा था, हल्का सा मैंने पानी और ऐड कर दिया इसमें, क्योंकि बेसन है ना, बेसन थोड़ा सा फूलता है, फूलने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो गया। और इसीलिए हमने केक टिन पहले रेडी करके रखा था। अगर हम केक टिन पहले रेडी करके नहीं रखते, अब रखते तो इसमें जो हमने ये फर्मेंटेशन हुआ है वो एकदम लो हो जाता और फिर हमारा ये स्पॉन्जी और जालीदार बनकर ढोकला नहीं रेडी होता। तो इसीलिए हमें इन बातों का ध्यान रखना है कि पहले ही बर्तन हमें रेडी कर लेना है और बैटर डालने के बाद इसको टैप टैप करके जो भी इसमें एयर बबल आए हैं वो निकल जाए, और सावधानी से इसको रखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है। तो इसको टाइम देखकर आप पाँच से सात मिनट इसको पका लीजिएगा। तो घड़ी देखकर आप पकाइएगा इसको, एकदम पाँच से सात मिनट में बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो जाता है। देखिए पाँच से सात मिनट इसको हो गया है, कभी-कभी दस मिनट भी लग जाता है, आप चेक कर लीजिएगा। देखिए बीच से टूथपिक डाल के देख रही हूँ मैं, चारों तरफ से देखूंगी। देखिए पूरी क्लीन निकल रही है ना, इसका मतलब हमारा ढोकला एकदम परफेक्ट पक चुका है। अभी हम क्या करेंगे, ऊपर की भी मैं इसकी लेयर देख रही हूँ एकदम सूख गई है, यानी कि हमारा ढोकला एकदम परफेक्ट बनकर रेडी हुआ है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको आराम से सावधानी से निकाल लेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है। देखिए अभी थोड़ा इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अगर हम इसको गरम-गरम निकालेंगे ना, डिमोल्ड करेंगे तो ये टूट जाएगा, तो हमें इसको नहीं तोड़ना है। थोड़ा सा इसको हल्का सा ठंडा कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको कटिंग करेंगे। चलिए मैं आ गई हूँ अपने बालकनी से, किचन गार्डन बोल सकते हैं, दो चार पौधे लगाए हुए हैं मैंने। तो ये मैं कड़ी पत्ता तोड़ लेती हूँ।
क्योंकि इसमें मुझे कड़ी पत्ते की आवश्यकता होगी। तो ये देखिए मैंने कड़ी पत्ता ले आई हूँ और उसके बाद मैंने कढ़ाई में डाल दिया थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, एक चम्मच के करीब, और थोड़ा सा डाल दिया इसमें राई और खूब सारा ढेर सारा डाल दिया इसमें कड़ी पत्ता। और पाँच से छः हरी मिर्चें मैंने इसमें ऐड कर दिया। आप जितना तीखा खाते हैं उतना बढ़ा सकते हैं। मैंने जो ये मिर्ची ऐड की है ना, इसके साथ जो मिर्ची मिलती है वो बहुत टेस्टी लगती है। और मेरे यहाँ जो मिर्ची है तीखी भी नहीं है, तो मैंने डेढ़ कप के करीब इसमें पानी ऐड कर दिया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, हल्का सा ही नमक जाएगा, और एक चम्मच के करीब इसमें चीनी डाल देंगे। आप खट्टा मीठा पसंद करते हैं तो ऐड कीजिएगा चीनी, नहीं तो खट्टा भी खाना चाहते हैं तो चीनी ना ऐड करें, लेकिन स्पेशली इसी तरीके से बनाया जाता है। चलिए पानी में एक बॉयल आ गया है, उसको ठंडा थोड़ा सा रख देते हैं और अभी अपना dhokla चेक कर लेते हैं। मैं आपको दिखा रही थी कि इसने ना एकदम जब ये हुआ है बनकर रेडी हो तो किनारे अपने ही छोड़ दिए हैं। देखिए कितना परफेक्ट हमारा dhokla बनकर रेडी हुआ है ना, बिल्कुल एकदम मार्केट स्टाइल। कोई खाकर इसको बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसको घर में बनाया है। और दांत वाला जो चाकू होता है ना, जिसमें हल्के हल्के से दांते होते हैं आगे की साइड, अगर उस चाकू से इसको काटेंगे तो ये परफेक्ट कटता है। मेरे पास अभी वो फ़िलहाल है नहीं, आप जो चाहे इसमें वो शेप में इसको कट कर सकते कर सकते हैं। मैंने जैसे मार्केट में मिलता है ना चौकोर पीसेस में, मैंने वैसे ही इसको कट कर लिया है। तो आप इसके काटने के तरीके से ही देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी और जालीदार हमारा dhokla बनकर रेडी हुआ है। और जो हमने तड़का रेडी किया था ना, वो इसके ऊपर हम डाल देंगे, क्योंकि भाई ढोकले में जब जान आती है ना तो वो इस तड़के से ही आती है। और आप देख सकते हैं गाइस, ये पूरा इसने एब्जॉर्ब कर लिया है पूरा जो मैंने जूस इसमें डाला, एकदम जूसी सा हमारा बनकर ये रेडी हो चुका है dhokla. तो देखिए किस किस के मुंह में पानी आ रहा है dhokla देख देखकर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये देखिए कितनी अच्छी जाली बनी है और कितना परफेक्ट और सॉफ्ट dhokla हमारा बनकर रेडी हुआ है। देखिए इसने पूरा जूस एकदम सोख लिया है ढोकले ने और अभी एकदम जूसी वाला dhokla हमारा बनकर रेडी हो गया है। और हाँ गाइज़, अगर आपको मेरी रेसिपीज देखने के बाद थोड़ी भी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और हाँ, चैनल पे नए हैं ना तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा नई नई वीडियो देखने के लिए। और आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कीजिएगा। तो ये देखिए मैं आपको पास से बार बार दिखा रही हूँ कि कितना स्पंजी हमारा dhokla बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए बाय बाय दोस्तों, जय Shri Krishna, thanks for watching.